गुड इवनिंग फ्रेंड्स और मैं डियर इस्ट्रेंट्स वेलकम टो आर चेनल मैं राजेंद्र मनलोई आपका हमारे सेनल प्रफे से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे सेनल के मध्यम से हम क्लास 12 की टेक्स्ट बुक को कवर कर रहे हैं साथ ही हमारे सेनल के मध्यम से क्लास 12 की वर्क बुक को भी कवर किया गया है जिसके हमने प्लेलिस्ट बना दी है ठीक है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में आप ग्रेमेटिकल पोर्षन की प्लेलिस्ट आपको मिलेगी साथ ही वर्क बुक की प्लेलिस्ट मिलेगी और अभी तक आपने हमारे जो टेक्स्ट बुक के वीडियोस नहीं देखे हैं तो उन वीडियो की भी मैंन नमबर फास्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ हमने अल्ड़ेडी कम्प्लीट कर दिये हैं और उनके वीडियो की प्रेलिस्ट बना दिये हैं तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं ठीक है आज की वीडियो की सुरुआत करते हैं इससे पहले मैं आपस रिक्वेस्ट जरूर करू ठीक है दोस्तों चलिए आज की वीडियो की सुरुआत करते हैं लेशन नमबर फाइब है 10 नेशिर लास आफ सक्सेस सफलता के 10 सौभाविक नियम नेचरल का आर्थ होता है उनके प्रने हूं लाज मतलब नियम, आप सक्सेस सफलता के दस स्वभाविक नियम, तो इससे पेले हम कोटेशन पढ़ते हैं, सबसे पहले, इस लेसन में हम पढ़ेंगे, तो यहां पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें 10 स्टेप्स दी गई है, मिन्स यह इस्टेर है, इस्टेर मतलब सीडिया होता है, तो 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, यह 10 laws of success हैं, यहां पर यह दिये गए हैं, जिससे time, direction, यह बहुत सरी चीज़ें सिंबोल दिये गए हैं, इनसे हमें वो इंडिकेट कर रहा है, एक वेक्ति हां पर सफल होने के लिए उनको यह 10 नियमों से यह दिवो चलता है, तो ब नेचरल लाज, सोभाईक नियम यह प्राकरतिक नियम, जिसे ग्रेविटी और फंडमेंटल पेटर्न्स अफ नेचरल, नेचर और लाइफ, जिसे गुरुत्वा कर्शन, लाइक ग्रेविटी और फंडमेंटल पेटर्न्स अफ नेचर और लाइफ, गुरुत्वा कर्शन, और फंडमेंटल पेटर्न्स, जो की आधार भूत प्रतिमान है, पेटर्न्स का अर्थ होता है प्रतिमान, आफ नेचर और लाइफ, प्रकृति और जीवन के, जिस प्रकार वस्तूओं का उसी प्रकार से वर्णन करते हैं, जैसा कि यह है, जैसे ग्रेविटी है, तो हमें पत्थर उपर उच्हा लेंगे, तो वो नीचे आएगा, अब वो पत्थर उपर हमने फेका था, और वो नीचे क्यों आया है, इसको हम हमारे इसाफ से कुछ भी मान सकते हैं, ल वेसा नहीं होता है, वेसा ही होता है, जैसा की ये रहते हैं, इसका आर्थ ये है, as opposed to how we think they are, हम भले ही इसके विरुद्ध में रहें, जो नियम है, उसके खिलाब हम रहें, चाहे, और how we wish they are, और जैसा हमारी इच्छा हो, वेसा ये नहीं रहते हैं, समझ मा आ रहा है, whether we agree with them, और not, या नहीं रहें, these laws ultimately govern our lives and operate independent of our awareness and wishes, these laws ultimately, अंततह ये नियम हमारे जीवन को संचालित करते हैं, obeying them can help us gain control of our lives, इन नियमों के अनुसार यदि हम चलें, तो हम हमारे जीवन में नियंतरण पा सकते हैं, improve our relationship, हमारे जो संबंध हैं, जो relationship है, इसको improve कर सकते हैं, increase our personal productivity, व्यक्तिगत उत्पादन को increase कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, and experience inner peace, और आंतरिक सांती को, inner peace मतलब अंदर से, आंतरिक, internally, जो peace से सांती है, उसका हम अनुभव कर सकते हैं, यदि हम प्राक्रतिक नियमों के नियमों का उलंगन ना करें, और इनके अनुसार चलें, पहला नियम है, इसकी और हम चलते हैं, देखिए, समझने का प्रयास करन you control your life by controlling your time, तुम तुमारे जीवन को control कर सकते हो, समय को control करके, मतलब यदि हम समय को control करते हैं, तो हम हमारे जीवन को control कर सकते हैं, controlling our lives means controlling our time, जीवन को control करना, और थाथ समय को control करना, and controlling our time means controlling the events in our lives, समय को control करना इसका आर्थ यह है कि हमारे जीवन की जो घटनाए है इन घटनाओं को control करना ठीक है समझते हैं घटनाए You need to stop thinking time management तुम्हे time management या समय प्रबंधन के बारे में नहीं सोचना है यदि आप सोचते भी हैं तो सोचना बंद कर देना है और क्या करना है And start thinking event control और हमारी जो घटनाए हैं हमारे जो अलग-अलग तरे के हम कारी करते हैं यह अलग-अलग घटनाओं में सामिल होते हैं इवेंट्स उनको control करना है ना कि समय को control करने की कोशिस करना है यदि इवेंट्स control होंगे तो समय आटोमेटी की control हो जाएगा देखते हैं Too often we think time management has something to do with our watches Prior हम यह सोचते हैं कि हमारी घड़ी को देखकर जैसे ही घड़ी में हम देखते हैं कि 11 बजगे साड़े-दस बज़ इसकूल का टाइम हो गया है फिर दो बज़ने वाली है रेसेस का टाइम हो गया है अरेस्ट का टाइम हो गया है फिर धाई बज़े सोचेंगे कि फिर पीरेट लगने वाला है तो कहने का ताथ पर यह है साम को हम देखते हैं साड़े-पांच बजगे हैं घर जाने का समय हो गया है अब खेलके मिदान से घर जाने का समय है तो कहने का दात पर यह है कि प्राय हम घडी में देखते हैं और घडी को देखकर हम यह समझते हैं कि हम time को manage कर रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं है हम क्या करते हैं वो घडी जो हमें क्या बताती है सिर्फ देखे क्या बताती है The only thing a watch tells you is how long it takes the sun to go across the sky घडी सिर्फ हमें यह बताती है कि सूरज आकास में कहा से कहा तक गया है घडी सिर्फ हमें यह बताती है ठीक है That's an event over which we have no control लेकिन यह एक एसा event है ऐसी घटना है जिसको हम control नहीं कर सकते है समय को हम control नहीं कर सकते हैं हम control कर सकते हैं हमारी events को the real issue is issue, एक word आया है, issue का आर्थ होता है, वाद विशाई, क्या होता है, वाद विशाई, मतलब जिस विशाई पर, जिस टोपिक कम पर हमें चर्चा करनी हो, that means issue, the real issue is, what events can I control, कौन सी events को मैं control कर सकता हूँ, क्या मैं events को control कर सकता हूँ, focusing on controlling the events of our lives, makes all the difference, यदि हम हमारे जीवन की जो घटनाए हैं, इवेंट से उनको control करने पर यदि focus करेंगे, तो हम पूरा अंतर कर सकते हैं, मतलब हम समय को control कर सकते हैं, और समय को control कर सकते हैं, तो हम हमारे जीवन को control कर सकते हैं, ठिक है, तो ironiem यह है, इसमें सबसे important चीज, एक ही राक्यम यदि में कहूँ, तो हमें सिर्फ हमारी events को control करना चाहिए, जिससे हमारा time control होगा और time control होगा, तो हम हमारे life control कर सकते हैं, नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, पेज नमबर 37, पेज नमबर 2 दिया गया है, लाटू, देखिए, your governing values are the foundation of personal success and fulfillment, सबसे पेले हमें ये समझना है कि governing value क्या होती है, ठीक है, governing value का आर्थ होता है, शाशी, सासी, मुल्य, अब सासी मुल्य क्या है, या प्रबंधन मुल्य इसको कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, प्रबंधन मुल्य, ठीक है, प्रबंधन मुल्य मतलब हम अपने आप पर किस प्रकार से सासन करें, अपने आपको किस प्रकार से संचालित करें, that means governing values, your governing values are the foundation of personal success and fulfillment, आपकी governing value आधार है, हमें व्यक्तिगत, सफलता और संतुष्टी की, ठीक है, समझ मा आगया होगा आपको, व्यक्तिगत, सफलता और fulfillment का अवर्थत है, संतुष्टी का आधार क्या है, हमारी governing value है, governing value मतलब हम अपने आपको किस प्रकार से control करते हैं, हम अपने आपको कैसे संचालित करते हैं, Each of us lives according to a unique set of governing values, हम में से हर कोई, एक unique set of governing values के according कारी करता है, जैसे मैं अपने आपको किस प्रकार से संचालित करते हैं, तो सबकी एक unique set of governing values है, और उसके अनुसार ही हम चलते हैं, हमारे जीवन को चलाते हैं, These values are the things that are most important to you, और ये जो values हैं, ये जो मुल्य हैं, governing value के, यहीं आपके लिए सबसे महत्वपून है, They are presented by the clearest answer you can give to these questions, और इन प्रस्नों का उत्तर साप साप सब्दों में दिया जा सकता है, What are the highest priorities in my life, मेरे जीवन की सबसे प्राथ्मिक्ता क्या है, मेरे जीवन की सबसे उची प्राथ्मिक्ता क्या है, and of these priorities, which do I value most, Priority का आर्थ होता है प्राथ्मिक्ता, और इस प्राथ्मिक्ता, या इन प्राथ्मिक्ता की मुझे कितनी value करनी चाहिए, मतलब कोई से चीज को जैसे मान लिजे कि मैं teaching को highest priority देता हूं, तो इसकी मुझे कितनी value करनी चाहिए, यह मुझे पर depend करता है, आप के लिए कुन सी चीज ज़्यादा priority रखती है, आप उसको कितनी value देते हैं, यह आप पर depend करता है, even though our governing values are our highest priorities, यद भी जो हमारी governing values है, वही हमारी सबसे उची प्राथ्मिक्ता है, there often exists a gap between these ideals and our present realities, और हमारे आदर्स और वास्तुइक्ता में भी अंतर होता है, gap होती है, our performance relating to those values is never perfect, और जो हमारी governing value है, उसके अनुसार हम perform करें, काम करें, प्रदर्शन करें, यह कभी पूर्ण नहीं होता है, ठीक है, मतलब जो हमारी governing value है, उसके अनुसार हम काम करें, यह कभी पूर्ण तरीके से हम नहीं कर पाते हैं, बट, परन्तु, as we improve, परन्तु जेसे जेसे हम improve होते जाते हैं, we bring together what do and what we value, वेसे ही हम अपने आप में सुधार कर पाते हैं, और हमारी value के according हम काम करने लगते हैं, ठीक है, इसका सीधा सार्थ यह है कि आप कौन सी चीज को ज़्यादा priority देते हैं, और आप उस priority के अनुसार उसको कितनी value देते हैं, ठीक है, और अपने आपको कैसे संचालित करते हैं, rule number two, अब rule number three के ओर चलें, जब आपके देनिक कार्य, देनिक गतिविधियां आपकी governing values को reflect करें, मतलब जो काम आप करें, वो आपके संचालिन के अनुसार प्रदर्सित हो, you experience inner peace, तो फिर आपको आंतरिक सांती मिलेगी, once you identify your governing values, एक बार यदि आपने आपकी governing values, मतलब प्रबंधन, मुल्यों को यदि आपने पहचान लिया, समझ लिया, you must do something about them, तो फिर आपको उसके लिए कुछ करना होगा, क्या करना होगा, आप देखिए वो कैसे होने चाहिए, आपको उनको क्या मुल्य देना है, या कैसे काम करना है, आपके जो goal है, गोल मिन्स लक्ष, उनको छोटे-छोटे और मत्यम प्राप्त करने योग या आपको goal decide करना है, which can then be translated into daily task, जिनको की हम रोज मरगा के कारियों में परिवर्तित कर सके हैं, that will move you towards their achievements, ताकि वो छोटे-छोटे जो task हैं, उन task को आप complete करते करते एक achievement तक पहुँच जाओ, achievement का आर्थ होता है, उपलब्धी, क्यों होता है, उपलब्धी तक पहुँच जाएं, जैसे ही आप किसी कारियों को पूर्ण करने में अपना समय और एनरजी पर concentrate करोगे, that have a real meaning in your life, और उसी का सही अर्थ आपके जीवन में निकलेगा, you become more productive and achieve inner peace, और ज्यादा फिर आप अपने आप से productive मतलब उत्पादक और आंतरिक सान्ती प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ोगे, a sense of fulfillment and unity, जिसका आर्थ निकलेगा, fulfillment मतलब संतुष्टी, unity मतलब एकता, ठीक है दोस्तों, अब question number अमाँ की जगा, law number 4 की ओर चले, तो देखिए, जो हमारे वीडियोज हैं, या जिन चेप्टर्स को भी हम complete कर रहे हैं, तो जरूरी नहीं है कि वो एक चेप्टर, एक ही वीडियो में हम complete कर पाएं, क्योंकि वीडियो अगर ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो आप देख नहीं पाते हैं, और यदि आप देखने ही पाते हैं, तो फिर उन वीडियों को लेंदी बनाने से मतलब क्या है, क्योंकि आपके लिए ही तो हम बना रहे हैं, अब जैसे हमें भी वीडियोज बनाने में, चेप्टर को complete करने में time लगता है, मेहनत लगती है, लेकिन आपका उदर से यदि response नहीं आता है, तो फिर इसा उट्सा या इनर्जी हमारे अंदर भी नहीं रहती है, यह हम आपके लिए अच्छे वीडियोज बना पाएं, जैसा आपका reply आएगा, उसी प्रकार से हम अच्छे से वीडियोज बनाने का प्रयास करेंगे, तो उमीद करता हूँ, कि आप हमारे इन वीडियोज को देखेंगे, देखने के बाद comments जरूर करेंगे, ठीक है, जैसे कल मैंने वीडियो बनाया था, और उसमें मैंने आपके लिए question डाला था, उस question का answer मेरे पास किसी भी student ने comments करके नहीं बताया, यदि आप comments करके बताते हैं, तो मुझे ऐसा लगया कि हाँ हम जो मेहनत कर रहे हैं, वो सार्थक है, तो आपने उस वीडियो को यदि नहीं देखा है, तो उस वीडियो को देखें, और जो मेरे question दिया था, उस question का answer, please comments करके जरूर बताएं, ठीक है, चलिए, अब law number 4 है, to reach any significant goal, यह rule हमारे लिए, आपके लिए, मेरे लिए बहुत ही important है, बहुत ही important rule है, है न, देखिए, समझने आप रयास करते हैं, to reach any significant goal, significant का आर्थ होता है, महत्पून गोल मतलब लक्ष, किसी महत्पून लक्ष को प्राप्त करने के लिए, you must leave your comfort zone, आपको आपके comfort zones को छोड़ना पड़ेगा, त्यागना पड़ेगा, comfort zones का आर्थ होता है, आराम छेत्र, क्या होता है, आराम छेत्र, ठीक है, external or physical comfort zones are easy to understand, external मतलब बाहरी, बाहरी और भोतिक आराम छेत्र को समझना आसान है, easy है, but they are by no mean the only type of comfort zones विये हो, इसका अर्थ यह नहीं है, कि हमारे पास सिर्फ external और physical comfort zones ही ही है, इनके अलावा भी हमारे और भी comfort zones हैं, जैसे sometimes we develop mental, emotional, social and psychological comfort zones, prior हम मानसिक, बावात्मक, सामाजिक और मनोवज्यानिक आराम छेत्र भी हमारे अंदर उत्पन कर लेते हैं या बना लेते हैं, these can be much more difficult to live than our physical comfort zones, हमारे भोतिक comfort zones या आराम छेत्रों से को छोड़ने से ये ज़्यादा कई कठीन होते हैं, living our comfort zones requires efforts and commitment, इन comfort zones को त्यागने के लिए हमें effort और commitment की आउशकता होती है, commitment क्या है, commitment पर two number डला हुआ है, तो हम नीचे देखेंगे इसका अर्थ की commitment मतलब क्या होता है, वेसे तो आपको मालूम होगा, लेकिन फिर भी हमें word to word इसको समझना जरूरी है, क्योंकि हमें exam क्रेक करना है, अच्छे number लाना है, commitment का आर्थ होता है, a promise to do something, or to behave in a particular way, अपने आप से वादा करना, promise करना कि मुझे इसा करना है, particular way, विसेस direction में, उसको commitment बोलते हैं, तो कहना का दाद पर यह है कि यदि आप अच्छा बढ़ना चाते हैं, कोई साच्छा goal प्राप्त करना चाते हैं, आप UPSC exam crack करना चाते हैं, आप IAS बनना चाते हैं, आप डॉक्टर बनना चाते हैं, तो यह significant goal है, तो इस significant goal को प्राप्त करने के लिए आपको आपके comfort zones को leave करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, comfort zones क्या-क्या है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, ठीक है, जो भी आराम देने वाली चीज़े हैं, these are comfort zones, and we have to leave, if we want to reach any significant goal, you must leave your comfort zones, ठीक है दोस्तों, बाकी के जो six natural laws of success हैं, उनको हम complete करेंगे, आप हमारे इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करें, like करें, हमारे इस चैनल को अभी तक आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदश्यों का ध्यान और हमारे इस वीडियो आपको कैसा लगा, डमेंट्स करके जरूर बताएं, thank you very much for watching, stay home, stay safe, take care of yourself